हेलो वैमिली कैसे हो मैं हूँ सूनियो अरे सूनियो नोबिता का फ्रेंड पहचाना एक्चुली रिशी डूडी ने मुझसे कहा कि क्वेस्चन्स तयार करके रखने हैं जो आप सबने री डूडी दीक्षा और संजे से पूछे हैं ताके मैं क्वेस्चन्स उन तक पहुचा सक क्वेस्चन नंबर वण आपके अंदर आटिटूड क्यों नहीं है भाई बाहर चले बाहर चले ओमाई गाद I am tipping right now बच्यो मैं ने आपने लाइफ के तज़र्मे में ऐसा केस पहले कर लिगी तेखा क्या बात करें डॉक्टर साल प्रूप तो में ऑर साथ में विटामिन ए और एफ की कमीर है यह पताओ कि विटामिन ए और एफ होता क्या याँ बिटामिन ए जोनी के attitude जोके काफी जूटूबर में होता है और बिटामिन एफ फुकरापन दूठ वो तो आप में है ही नहीं मेरी डुक्तु साम कहतो कि ये जूट है कहा कमी रहगी मेरे पांच साल के यूट्यूब करियर में इसका कोई राज है गबराने की बात नहीं है मैं आपको दवाई दे रहा हूँ जे अपने तब लेनी है जब आप वीडियो अपलोड करें और वीवज आई फीर देखे इखें इक अच्छर यह वीडियो अपलोड कर रहा हूँ वीडियो इसलिए कादमी तो अपलोड कर देखें इन्यच्छी एज़ए ज़े रहा है जिज पूरेगोरे में कि विडिए देखो बो एक याय आपपोड कर जी है हाई गाई हमारी वीडियो पर एक लाग व्यूस हा गए है अब सपोर्स कार लेने के लिए लिए है डॉक्तर कीफ़ दचे एंजोई कर आप मेरी तरफ से भी दोक्टर साब यह क्या हो रहा है? देटा इस दुआई के साइड एफेक्ट है अब इनका मन स्पोर्ट्स कार लेने के लिए भी करेगा OMG YEAH QUESTION NUMBER 2 DID YOU EVER PEE IN SWIMMING POOL? ने ने एक साइकिन यह कैसा सवाल किया आपने कि हमने कभी स्पोर्ट्स कार लेने के लिए हम यह काम करते रहते हैं आप यह हमें मैनर्स हैं हमें पच्छपन से मैनर्स ही खाएगे जया And it's so disgusting, man अब तस़े पील कैसा होता होता होगा आप लोगको ऐसी तीना होता है यह बता होग पूल के बीच में बेटके सुसू करते That is very unhygienic It feels so disgusting to do it 3 कोई टर्टिंग कर दिया6 जब वैवतारा यह टेडिया6 मैं चीपनियिद ए सथावध टैल क्वेशिन नंजुखाएंद है एफ एाप को बोल पाइसा मांगता है अपोन पाइसा हाहाहाहा कोई तुझे बचाने वाला हो के लवा हाहाए वो दूसरे पदरही कहा चालागी है यर पचाल! ओपाई! अड़ खुझsषिए! राथोर्ड विकृरम राथोर्ड विखक्रम राथोर्ड ते अम दो ते दिखाट पांस टाइन मारके आने हैं एक मेरी बाहस वाँ थूख्ण्नच अमक्न आपनी अमकनी बहांन को पहले फारे हो सक्थी तो इस बढ़ा रहा है तो इस बहुत है कि कॉन है एक मुझे सिंपल लॉजिक बताओ ठीक है ऐसा कॉन सा भाई है जो अपनी बहुत प्रशेसिव नहीं है आपके लिए आपको कॉन्टेंट बना कर दिखाए वो तो पुसेशिव है तो है उसमें कॉन्टेंट कोई बना रहा है वो तो नेचर है नहीं बंदे की वो नेचर है आज गाइस मैं को मैंन्स रीड करता हूं ठीक है मेर को रप्लाइ कर जहने यह प्लीज तु इट प्लीज तु इट तु इट तु अट इस दू अट इस दू अट क्वेशिन नंबर फोर विल यू गो एंड बिग बॉस कि आपके हिसाब से किसमें फिनाले में जाने की काबिलियत नहीं है भाई यार फिनाले का तो छोड़ो बट आप लोग नहीं आप किसे ने रेस्तरी टेटल्स में देखी है दूड़ हाद मे रहना मेरे साथ वाव वाव वट अ मूवी मैं कहता हूं इससे जादा अच्छी मूवी मैंने आज से कभी देखी नहीं ब्रेस्तरी अम आवोड से कि जवान को थोड़ी नोट्स लेने चाहिए थे मूवी से है हॉर्मोनल प्रॉब्लम चलब है तुमारा कुछ जी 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 भाई इसको थोड़ी सी प्रॉब्लम है तभी इसकी ताड़ी ना फस से भी ज़ड़ा सॉफ्ट आती है जी बच्च्छा है सल्मान भाई आपका फिनाले के बाद का क्या प्लान है हाँ याँ पांटी करने चलते है याँ गेडी पी जाते है बेट नाइट गेडी ओमाइगोड येस मैं आओ जाओं क्या अपनी पर मैं तो अपनी पही है ना वही जीक्षा वो गुस्से में बोल रहे है भाई माम कर दो बच्च्ची एच्ची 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 माम कर दो बंटाई दूणा तो मुझाब बनी गाँ ये का बंटाई ये जो आउट डेटे मॉले की बाशा है ना ये लेके मत चल तू कोई सी बात करता है का इसकलवाबर मैं आओ आओ आपनी अपनी पे हाँ क्या हूँ बैंग मी अप लोग बैंग मी अप नल्ले डॉन चो बैठ बैठ आप आरा हूं तेरे पास ने ने भाई आमने कोई पंगाणी लेना आपके गुस्ता और प्यार दोनों अंसर्टल साइज है हमने बैठ बैठ लगता है भाई मतोफा कबोल करो बैठ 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 भाई हम बिटा फून के नहीं रह सकते भाई क्वेस्चिन नमबर फाइव वाई संजय विन्स ते मोस्ट चालेंज़ आज के दिन हमने एक और चैलेंज़ शूट करना है तो मैंने अपना काला जादू रेडी कर लिया है और मैंने यहाँ पैसे रख दिना है और जब इसके उपर पैर रखेंगे इनको पता भी नहीं लगाएंगे कि इनके उपर काला जादू हो चुका है हाहाहाहा वैमली अभी इन दोनों पर काला जादू हो चुका है और आज का चैलेंज वी मैं ही जीतने बाला हूँ तो काला जादू करता है हम पर अमें पता-तक नहीं चला और याद आज भी मैं उनKA जवाब दे रहा हूँ जो उने पुछा है कि मैं हरी चैलेंग कैसे जीता हूं गताओ असमसे कैसे जीते का पूंग है अपने भी जिए अपने भी कल से काला जादू गरे यह जो ठीक है लुट इवैसे बैखता नियू यह जेनकली एथी कहिना question number six Rhee बहिया आपकी नाख में कितने बाल है क्या ये क्या सवाल है कि Rishi बहिया कि नाख के बाल गिनो हम वेल हैं हम आपके लिए व्लोग ना बना है नाख के बाल ही किनते रहे बताओ इतना टाइम है कि एक एक बाल हम लोग इने बेच के बताओ ये नाख ब्रोग अभी उने लेक्षा तो बुचा ये वह लेट्स दू इत वह जाता है यार क्या बाल है रूड़ी क्या बाल है क्या नरिश्मेंट करते शैपुल गाते है अंधर जैपल गाता हूं यार नेक्स लेबल बाल युड कका लेटी नाख बड़ा च्टा है तो तरे बाल पर शक्रफदे नाख इन ये मैं कहते और लाँ यॉफड़ी टिक्षा का नाख लेटे इसका वाइड है प्रफबले इसको वाइड हा पाद सप्रफमें टॉरूज इ Online वो इसका beauty planner हुआ है इसका beauty planner जो आघा ओमधा इस सहाव Bro, no wonder इसके naak kendra को चुवानी था इसने inbuilt hit रखा हुआ है तो क्या गर रहे हो इतना भी बड़ा नाक दी है भाहिरा When will Rishi भाहिया finally get a real girlfriend? Girlfriend, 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 कब बनेगी मेरी girlfriend? जूड़ यह तो भगवान ही जानते है जूड़ भगवान को चोड़ो वो ना पेड़ के देजे भाहिया आय थे हाथ देख रहे है हम भी अपने दिखाए हाथ तू अपना रहें दे मैं अपना दिखाता हूँ भया भया मेरा हाथ देख लो गर्फरेंड नहीं मिल रही कर दूड़ फरेंड चाहते हो लॉंग टाइम लिए छाते हो में भी चाहते हूँ जो हाथ देखते हो अटके लगे होए मेरा तो क्या ही होगा अस्मुमेंट ब्रो अस्मुमेंट याँ अस्मुमेंट है याँ आपकी तो किसमत में कृतिस हैने दिशापतानी तुमारे रस्ते में तो पत्थर ही बाउंत है उन तक पहुचने के लिए तुमें रस्ते के पत्थर हटाने पडेंगे सालो तुमारी ऐसी दैसी है डाए किस्टन नंबर 8 वाइडोंट यू स्टार्ट अशॉर्ट चैनल यार गाइड आपने बोले शॉर्ट चैनल शुरू कर लो साल यह तो जगही नहीं है भाई क्लॉस्ट्रों को भी फील हो रहा है यार अब सबसे बड़ा सवाल वेंडी इस गेटिंग मारेड अब यार यार यह कब से लगे हुए यह शादी पे डूडी तो यार दूड़ पता तू कब कर रहो शादी मैं कब कर रहा हूंग सबस्क्राइब अब मसाला शादी करी लेते हैं बहुत हो गया चलो का सबस्क्राइब कि अपने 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 कि अपन पेर बज्जा आपने उडा लिया, लड़की कहा है? तब जब लड़की है नहीं तो फिर ऐसे सवाल क्यों पूछते हो, कि शादी कब होगी? नहीं होगी ना शादी, जब लड़की होगी तो होगी, क्यों भाई? जब लड़की होनी कहीं कि नहीं कि बंदा खुद से शादी कर ले, अगर आप से सवाल पूछा कि भाईया की शादी कब होगी, अब मैंने आपको फील दिला दिया, अब मत मेरे पीछे पढ़ना, तो नेक्स कॉश्चन पे आपके 10 मिलियन सब्सक्राइब़र्स कब होंगे? इस देश में हजारों और लागों ऐसे चैनल्स हैं, जिनें हमारी सपोर्ट के जरूरत है और वो बहुत अच्छा काम करते हैं लेकिन हम किसे सपोर्ट करते हैं? हम उन्हें सपोर्ट करते हैं जो अपनी मजबूरी हमें दिखा कर हमें मजबूर कर देता है ये सोचने के लिए कि शायद इस creator को हमारी जरूरत है तो मेरी आपसे घुज़ारिश है कि अगली बार अगर आपको कोई सबस्क्राइब करने के लिए कहे तो उसे सिर्फ ये पांच सिर्फ पांच सवाल पूछे पहला कि क्या आप भी हमें उतना ही प्यार देंगे जितना हम आपको देते हैं? दूसरा, क्या आपको सारी जिंदगी पर ये एहसास रहेगा कि जो लम्हें मैंने आपको दिये हैं आप भी मुझे देंगे उसे एप्रिशेट करके? तीसरा, क्या आप भी मुझे गले लगाएंगे जिस तरीके से मैंने आपके content को गले लगाया है? चौथा, अगर आप parents हैं और आपका बच्चा एक creator को देखता है तो आप उसे सवाल कीजिए कि वो creator आपके बच्चे को क्या सिखा रहा है? और पाच्वा, जिस तरीके से हमने आपको family माना है, क्या आप भी हमें family मानते हों? सिर्फ subscribe करने से पहले आप पूछने क्यों नहीं? आप पूछें, उनसे सवाल कीजिए, उनने कहिए कि आप क्या करेंगे हमारे लिए? और अगर आप ऐसा करेंगे, तो आपको किसी रिशी देव, दिक्षा, या संजे की जरूत नहीं पड़ेगी ये बताने के लिए, कि किस को 10 मिलियन सब्सक्राइबर्स तक लेकर जाना है? आप उसे सब्सक्राइब कीजिए, जो काबिल है, जो अपनी जिन्दगी के सारे दुख बुलाकर आपके लिए खड़ा है, वो कांटेंट लेकर जिससे आप तक खुशी पहुंचें, क्योंकि हरे की जिन्दगी में गम बहुत है, और इस गम को चुपाने के लिए, वो क्रि